जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का अपनी YouTube channel free knowledge 1998 पर। साथियों, आप सभी को हम बता दें कि भारतीय सेना, भारतीय इंडियन आर्मी की ओर से आप सभी के लिए new vacancy जारी कर दिया गया है। यदि साथियों आपकी एज 18 से 32 ईयर तक है तो आप इसको अप्लाई कर सकते हो। साथियों, आप सभी को बता दें कि ये जो वैकेंसी है पूरे भारत के लिए है। यदि आप सिंपल टेंथ पास हो तो आप इसको अप्लाई कर सकते हो। सबसे पहले एक बात बता दूं साथियों कि ये भी जो वैकेंसी है ये वैकेंसी ऑफलाइन है, यानी कि साथियों आपको इसका जो है फॉर्म जो है पोस्ट ऑफिस के द्वारा अप्लाई करना है। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले आपको मैं कहना चाहूँगा, यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें और वीडियो को लाइक करें। चलिए दोस्तों मैं यहाँ पे आपको इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन की ओर ले चलता हूँ और इसका कैसा ऑफलाइन फॉर्म है वो भी आपको दिखा। साथियों, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो यह इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन है, जैसे कि military college of telecommunications engineering military headquarters of war MP, इसका टेलीकम्युनिकेशन जो है कोड दिया हुआ है, एम्प्लॉयमेंट नोटिस। साथियों मैं आपको बता दूं कि इसका जो है नोटिस 12 जून को एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ के आधार पर आपको जारी कर दिया गया था। एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ पर इसका नोटिस जारी किया हुआ था। साथियों यहाँ पर आप देख चुके देख रहे हो the proceedings office scrutiny cell सीपर्स W G military college of telecommunication engineering military M H O W, ठीक है, military headquarters of war MP, इसके द्वारा जारी कर दिया गया है। और आप सभी को बता दूं, मैंने आपको वीडियो के स्टार्ट में बता दिया था कि ये जो वैकेंसी है आपकी ऑफलाइन रहने वाली है और आपको इसके पोस्ट ऑफिस के द्वारा अप्लाई करना है। तो चलिए दोस्तों अब हम पोस्ट की बात कर लेते हैं, तो आपकी कौन कौन सी पोस्ट निकली हुई है। साथियों सबसे पहले आपको स्टेनोग्राफर ग्रेड टू की पोस्ट देखने को मिलने वाली है, जिसमें दो पोस्ट है। आप इसमें देख सकते हो पोस्ट, आप मैं आपको बताते जाऊंगा। सेकंड है लैब असिस्टेंट की, इसमें भी आपको दो पोस्ट मिलने वाली है। यहाँ पर दिया हुआ है ओबीसी, एसटी, एससी और ईडब्ल्यूएस की कौन कौन सी पोस्ट कितनी निकली हुई करके। और तीसरे नंबर पर आपको जो पोस्ट देखने को मिलने वाली है लैब असिस्टेंट मल्टीटास्किंग स्टाफ की। चौथे नंबर पर मिलने वाली है ड्रस्टरमैन कंप्यूटर ऑपरेटर की है। फिर है civilian motor driving ordinary grade की है। इसके बाद कुक की है और फिर सफाई वाला मल्टीटास्किंग स्टाफ की है और फेडरमैन की है, ठीक है। यहाँ पर टोटल पोस्ट आपको देखने को मिलने वाली है सैंतीस। तो साथियों आप जिस भी ग्रेड में आते हो तो आप इसको देख सकते हो कि आपकी कितनी पोस्ट इसमें है करके। साथियों अब हम बात कर लेते हैं इसमें क्वालिफिकेशन की। तो सबसे पहले स्टेनोग्राफर ग्रेड टू की बात कर लेते हैं। तो साथियों इसमें आपका सिंपल ट्वेल्थ पास मांगा हुआ है, ठीक है। और इसमें साथियों आपका जो है कंप्यूटर पर वर्ड टाइपिंग भी मांगा गया है, दस मिनट पर अस्सी वर्ड है और पचास मिनट पर साठ मिनट यहाँ पे हिंदी इंग्लिश के दोनों वर्ड्स मांगा हुआ है, ठीक है। सेकंड नंबर पर है आपका लोअर डिवीज़न क्लर्क, इसमें भी आपका सिंपल टेंथ पास मांगा हुआ है, इसमें भी आपकी टाइपिंग स्पीड मांगा गया है। सबसे पहले मैं आपको साथियों ये बात बता दूं कि देखिए टाइपिंग स्पीड आपका फर्स्ट में नहीं मांगा गया है, आप पेपर क्वालिफाई कर लोगे उसके बाद आपकी टाइपिंग मांगा हुआ है इसमें, ठीक है। और थर्ड नंबर पर आपका लेबोरेटरी असिस्टेंट का है, इसमें साथियों आपका हायर सेकेंडरी सर्टिफिकेट लगेगा विद फिजिक्स केमिस्ट्री का, ठीक है। Experience is lab work, experience आपका लैब वर्क का मांगा हुआ है। अब मैं आपका जो है अब लैब असिस्टेंट की बात कर ले एमटीएस की, तो इसमें साथियों आपका मैट्रिकुलेशन मतलब सिंपल टेंथ पास मांगा हुआ है और यहाँ पर साथियों एक्सपीरियंस मांगा हुआ है। आपका ये नहीं भी होगा तो आपका चल सकता है, आप सिंपल टेंथ पास भी हो तो आप इसको अप्लाई कर सकते हो। अब नंबर थर्ड चौथे नंबर पर है डस्टमैन कंप्यूटर ऑपरेटर का है। साथ ही इसमें आपका सिंपल टेंथ पास मांगा हुआ है और आपका डिप्लोमा मांगा हुआ है, diploma in computer application of equivalent certificate from recognised technical technical instructors, ठीक है। यहाँ पर आपका कंप्यूटर नॉलेज भी मांगा हुआ है इसमें। अब बात कर लेते हैं सिविलियन मोटर ड्राइवर की, ऑर्डिनरी ग्रेड की है। इसमें आपका, इसमें भी आपका सिंपल टेंथ पास मांगा हुआ है, बट साथियों इसका आपका हैवी व्हीकल लाइसेंस मांगा हुआ है, ठीक है। आपका जो हैवी व्हीकल का लाइसेंस होता है उसमें आपका ये मांगा हुआ है। कुक की बात कर लेते हैं साथियों, तो कुक में आपका क्वालिफिकेशन सिंपल टेंथ पास मांगा हुआ है और इसमें आपका जो कुक का एक्सपीरियंस मांगा हुआ, मतलब आपको खाना बनाते हुए आना चाहिए। सफाई वाला में साथियों आपका सिंपल टेंथ पास है और यहाँ पर सफाई वाले का वन एक्सपीरियंस मांगा हुआ है, ये नहीं भी होगा तो आपका चलेगा, सिंपल टेंथ पास आपका मांगा हुआ है। आप फर्टि फर्टिगसमैन की मांगा हुआ है तो यहाँ पर आपका सिंपल टेंथ पास है और आप यहाँ पे इसका जो एक्सपीरियंस ही मांगा हुआ तो आप नहीं भी होगा तो आप इसको अप्लाई कर सकते हो। तो ये मैंने आप सभी का क्वालिफिकेशन बता दिया हूँ साथियों। इसमें ज़्यादातर आपका सिंपल टेंथ पास मांगा हुआ है, यदि टेंथ पास हो तो मैंने आपको बताया था आप इसको अप्लाई कर सकते हो। अब हम इसमें एज की बात कर लेते हैं साथियों। सबसे पहले तो आपकी एज अठारह से पच्चीस ईयर तक होनी चाहिए। ये किसके लिए होनी चाहिए, पोस्ट भी दिया हुआ है, स्टेनोग्राफर ग्रेड टू के लिए है, लोअर डिवीज़न क्लर्क के लिए, सफाई वाला फार्टिगसमैन की है और लैब असिस्टेंट की है और कुक वाले के लिए है और डस्टरमैन कंप्यूटर ऑपरेटर की है, ठीक है। ये तो थी इतनी के लिए। और सेकंड नंबर पे अठारह से सत्ताईस ईयर आपका किस पोस्ट के लिए, civilian motor driver ordinary grade के लिए है, तो मैंने आपको बता दिया हूँ। और गवर्नमेंट रूल्स के हिसाब से साथियों एस टी एस सी वाले आपको थ्री ईयर की छूट दी हुई है, तो इसमें आप देख सकते हो। और एक्स में एक्स सर्विस मैन के लिए भी सबसे पहले तो मैं सॉरी आपको एस टी एस सी वालों के लिए फाइव ईयर की छूट है और ओ बी सी वालों के लिए थ्री ईयर की छूट इसमें दी हुई है। अब हम बात कर लेते हैं साथियों इसमें एप्लीकेशन फ़ीस आपका कितना लगाना करके। साथियों आपका जो है आपको पोस्ट ऑफिस के द्वारा इसको अप्लाई करवाना है, मतलब इसके फॉर्म को भेजना है और आपका सिंपल है पचास रुपये लगने वाला है, यहाँ पर दिया हुआ है। अब हम बात कर लेते हैं साथियों नीचे इसके क्वेश्चन पेपर के बारे में, मतलब कितने आपका सौ मार्क्स का आपका क्वेश्चन आने वाला है, मतलब सौ मार्क्स का आपका क्वेश्चन होगा। आप देख सकते हो यहाँ पर आपका जनरल इंटेलिजेंट रिवीजन रहेगा, जनरल अवेयरनेस रहेगा, इंग्लिश लैंग्वेज एंड कंप्रीहेंशन रहेगा, ठीक है। तो ये इसका पूरा शेड्यूल था नंबर से। इसमें साथियों आपके अलग अलग ट्रेड के हिसाब से आपका जो है क्वालिफिकेशन और वो मांगा गया है, मतलब पेपर होंगे, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो। सबसे पहले ये इसका किसका है, यहाँ पर दिया हुआ है for the post of LDC. LDC के लिए आपका अलग पैटर्न रखा गया है, मतलब पेपर का। तो यहाँ पे आप देख सकते हो आपका पचास मार्क्स का पेपर होने वाला है और यहाँ पर आपका जो है zero point zero point two five five zero की आपकी नेगेटिव मार्किंग रहेगी, ठीक है। इसके सिलेबस के बारे में मैं आप अलग वीडियो बना दूंगा, पूरे के अलग अलग दिया हुआ है इसका सिलेबस के बारे में। जैसे कि यहाँ पे एमटीएस की दी हुई है, एमटीएस का अलग सिलेबस, इसकी नेगेटिव मार्केटिंग zero point two five की रहने वाली है। और यहाँ पर आपका और दिया हुआ है रिटन टेस्ट सब्जेक्ट, यहाँ पे अलग अलग पोस्ट का अलग अलग सिलेबस दिया हुआ है। तो ये पूरी आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा और वहाँ से आप इसको अच्छे सावधानी से पढ़ लीजिएगा, या आप जिस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो तो उसका सिलेबस और आपको माइनस मार्किंग आप देख सकते हो। साथियों अब हम इसकी बात कर लेते हैं ऑफलाइन फॉर्म की। तो इसका ये रहा एप्लीकेशन फॉर्म, आप अच्छे से देख लीजिएगा। और इसका ऑफलाइन फॉर्म मैं आपको दिखा देता हूँ, ये पूरा इसका ऑफलाइन फॉर्म है, इतना आपका ऑफलाइन फॉर्म रहने वाला है, ठीक है। यदि आप अप्लाई करना चाहते हो, इस ऑफलाइन फॉर्म को पाना चाहते हो तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मैं इसको डाल दूंगा, आप वहाँ से इसको डाउनलोड कर लीजिएगा और अप्लाई कर दीजिएगा, ठीक है साथियों। I hope कि मैंने आपको पूरी जानकारी दे दी है। आपको जो भी डाउट होता है, इसके सिलेबस के बारे में डाउट होता है तो आप हमको कमेंट कर दीजिएगा, मैं इसके कॉम इसके सिलेबस के बारे में एक और वीडियो आपको बता दूंगा, ठीक है साथियों। तो साथियों आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा ताकि नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको समय, सही समय पर मिलती रहे। जल्दी मिलती है नई वीडियो के साथ। जय हिंद, जय।